हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं RanKplus the learning app और मैं हूं Chandan sir. Dear all student, आज हम लोग एक अगेन न्यू वैकेंसी की बात करने जा रहे हैं और ये वैकेंसी आप सबों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी कह सकते हैं, because of ये वैकेंसी जो है वो dsssb यानी दिल्ली सिलेक्शन सबऑर्डिनेट बोर्ड से वैकेंसी आया है और ये वैकेंसी दिल्ली सबऑर्डिनेट बोर्ड का है। That means it's not facilitate about only the student belongs from the Delhi. इसका मतलब ये नहीं है कि ये केवल उन्हीं स्टूडेंट के लिए है जो दिल्ली से बिलोंग्स करते हैं। The entire of the, the students who belongs from the entire of the India, they can be, uh, apply in this vacancy. यानी आप इंडिया के किसी भी स्टेट से यदि इस, आप बिलोंग्स करते हैं, आप स्थायी निवासी हैं, तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा अपडेट। अब इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं कि किस पोस्ट की वैकेंसी है, कितने पोस्ट पे वैकेंसी है, क्या सिलेबस होगा, क्या एग्जाम पैटर्न होगा, कौन कौन से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, नॉन टेक्निकल या टेक्निकल किस किस पार्ट के क्या बुक्स स्ट्रेटेजी, एवरीथिंग इस पे बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो भी इच्छुक स्टूडेंट यदि इस वैकेंसी में है अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करने के लिए, तो RanKplus the learning app play store से डाउनलोड करके अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकता है। RanKplus the learning app का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं वैकेंसी पे। वैकेंसी सबसे पहले मैं हमेशा एक ही तरह बात करता हूं कि वैकेंसी करेक्ट है या नहीं है, इस बात को हम लोग चेक करते हैं। तो पहले उसी को हम लोग चेक करेंगे, फिर आऊंगा डिटेल पे, ठीक है। सबसे पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओ, गूगल क्रोम ओपन करो और ओपन करके आप सर्च करोगे dsssb। dsssb जैसे ही सर्च करोगे सबसे फर्स्ट वन जो वेबसाइट ओपन होगा Delhi subordinate service selection board का, इसको आप क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे आपको इसका दिल्ली dsssb के वेबसाइट का डैशबोर्ड ओपन होगा। इस डैशबोर्ड को जैसे ही नीचे करोगे सबसे फर्स्ट में एडवर्टाइजमेंट नंबर दो बटे दो हजार तेईस, देखो सर जी यहाँ पे लिखा हुआ टू बाय ट्वेंटी थ्री, इसी वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट नंबर को याद रखना है, यही इस एडवर्टाइजमेंट का नंबर है, ठीक है। आपने याद कर लिया, याद करने के बाद जो है वो आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे इधर, अच्छा इस पे क्लिक नहीं होगा, इधर व्यू का ऑप्शन दिया गया, आप इस व्यू पे क्लिक कीजिए। जैसे ही व्यू पे क्लिक करेंगे आपको एक पीडीएफ यहाँ ओपन होगा, ये देखो अटैचमेंट दिया गया है, इस डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक करोगे आपके सामने वो पीडीएफ ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर government of city of Delhi mention किया गया है। यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर दो बटे दो सौ तेईस, दो बटे तेईस यानी सेकंड वैकेंसी 2023 का इन लोगों ने निकाला है। This is the PDF, इस पीडीएफ को डाउनलोड करके डिटेल चेक कर सकते हो। चलो अब हमने इसको क्लिक कर लिया, चेक कर लिया, ठीक है सर। अब हम लोग आते हैं अपनी डिटेल पे।
अब चेक कर लिए कि रियल वैकेंसी है, वहां पर आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, फिर आगे डिटेल बात करते चलूंगा और आपको जो जो मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट्स आते रहेगा। यही वीडियो अभी आपने वहां पे ओपन कर, पीडीएफ ओपन हुआ था तो देखा था आपने। वैकेंसी नंबर, एडवर्टाइजमेंट नंबर यहां दिया गया है दो बटे दो हजार तेईस, इकतीस सात दो हजार तेईस यानी इकतीस जुलाई दो हजार तेईस को notification रिलीज हुआ था, बट इन द पब्लिक जो है वो तीन चार दिन को पांच दिनों के बाद आता है, तो अब इन द पब्लिक डोमेन है। वैकेंसी की लास्ट डेट कब है और अप्लाई कब है उस पर बात करते हैं। सबसे पहले इस बात को बता देना चाहता हूं कि ये गवर्नमेंटल वैकेंसी है, कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी नहीं होगा। यदि आप इसके एग्जाम में सिलेक्ट होते हैं तो आपको गवर्नमेंट सर्विस मिलेगी, ठीक है सर। सबसे फर्स्ट वन इन्होंने मेंशन किया है इंपॉर्टेंट कि जो भी आप ऑनलाइन जो भी फॉर्म भरा जाएगा वो केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू ही एक्सेप्टेड होगा। कोई अनदर मोड से यदि आप फॉर्म को भरेंगे तो आपको एक्सेप्टेड नहीं होगा। फॉर्म भरने के लिए जो ये लिंक दिया गया है D triple S B dot Delhi dot G O V dot in, इसी पे आप जाकर के फॉर्म को भर सकते हैं या अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरा कब से जाएगा? On opening date of submission of online application form 17 August, 17 अगस्त 2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट किया जाएगा सर। 17 ऑफ अगस्त से ऑनलाइन ओपनिंग डेट है, ठीक, और 15 सितंबर, 15 सितंबर 2023 तक भरा जाएगा, यानी 17 अगस्त से लेके 15 सितंबर 2023 तक जो है आप फॉर्म भर सकते हैं और सारे के सारे आप अपनी एंट्री फिल करके अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद 17 सितंबर के बाद आपको अप्लाई नहीं होगा। उसके बाद एक बार यदि फॉर्म क्लोज हो गया तो फिर आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो इसी डेट के अंदर में जो है वो आप अप्लाई कर लेंगे। चलिए सर, लॉट ऑफ जो है वो पोस्ट पे वैकेंसी है, लेकिन हम लोग बात करेंगे अपने डिपार्टमेंट के जो कि है lab technician and lab assistant. जो इस सबऑर्डिनेट बोर्ड ने वैकेंसी निकाला है उस पोस्ट का नाम है lab असिस्टेंट पोस्ट। यहां पर देखो आप, यहां पर जैसे ही नीचे की ओर पीडीएफ में जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो ये post code, post name, post department और कितने कितने पोस्ट पे किस डिपार्टमेंट में ये निकल जाएगा। इधर में पोस्ट कोड दिया गया है, जैसे कि आपको दिया गया है बत्तीस बटे तेईस, चौवालीस बटे तेईस, आपको देखना है अच्छा सर छियालीस बटे तेईस में फोर्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी थ्री, पंद्रहवें नंबर पे सीरियल नंबर आप फिफ्टीन में जाएंगे, वहां पर लिखा होगा forty six by twenty three, post को नेम है lab असिस्टेंट ग्रेड फोर, ठीक है, इसको आप ओपन करेंगे। पोस्ट कोड है छियालीस बटे तेईस, पोस्ट कोड क्या है सर फोर्टी सिक्स बाय ट्वेंटी थ्री, ठीक है, इसको आप देखेंगे। सीरियल नंबर आप पंद्रह पे चेक करो, ठीक, वहां पे आपको पीडीएफ में दिखे। पोस्ट नेम है lab assistant grade four, health and family welfare से वैकेंसी आया है, ग्रुप सी की वैकेंसी है, ठीक है। टोटल पोस्ट जो है वन थर्टी एट यानी एक सौ अड़तीस पोस्ट पे आपको वैकेंसी पे अप्लाई करना है।
लेक्चर स्टार्ट करने के शुरू में ही मैंने बताया था आपको कि जब आप इंडिया के किसी भी कोने में बिलोंग्स करते हैं और आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो एक चीज का मैंडेटरी आपको ध्यान देना है कि यहाँ जो कैटेगरी दिया गया unreserved, OBC, ST, ST, SC, ST वगैरह या ईडब्ल्यूएस, सारे के सारे जो दिया गया है, ये सभी कैटेगरी केवल और केवल अप्लाई होगा वैसे स्टूडेंट के लिए जो कि दिल्ली से बिलोंग्स करते हैं। Out of the Delhi, Delhi के अलावा जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करते हो यदि इस वैकेंसी में, तो आप अनरिजर्व यूआर कैटेगरी में ही अप्लाई करेंगे। ऑलराइट सर, आगे बढ़ते हैं इस वैकेंसी पे। 138 पोस्ट आपने देख लिया। अब आते हैं थोड़ा सा इसके डिटेल पे कि इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या डिमांड किया गया है, क्या मांगा गया है। देखिए पोस्ट कोड आप, आप या, याद कर लिए 46/23, टोटल पोस्ट आपने देख लिया। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो एसेंशियल में दिया गया है आपको, देखिए सुनिए सुनिए ध्यान से, इसेंशियल का मतलब होता है मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन। ऐसा नहीं कि जो इसमें मेंशन कर दिया गया बस वही मेरा होना चाहिए, यदि उससे हायर है तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। दिस इज द एसेंशियल कि आपको मिनिमम इतना चाहिए होगा। मिनिमम में क्या है, सबसे पहले आपको टेंथ पास होना चाहिए या हायर सेकेंडरी पास होना चाहिए, साथ ही साथ आपको टेन प्लस ट्वेल्व भी पास होना चाहिए, मतलब टेन प्लस टू मतलब ट्वेल्व भी पास होना चाहिए, टेंथ और ट्वेल्थ पास होना चाहिए। लेकिन ट्वेल्थ में आपको विद साइंस, साइंस से आपने ट्वेल्थ किया होगा तभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यदि किसी बच्चे ने आर्ट्स और कॉमर्स से किया है तो नहीं, साइंस में मैथ या बायो किसी से भी किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। आगे और भी है इसमें क्या, दूसरा, पहला तो आपको है कि टेंथ पास होना चाहिए, टेंथ के साथ ट्वेल्थ भी पास होना चाहिए, ट्वेल्थ साइंस से होना चाहिए। दूसरा आपको dmlt होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। ये दो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके साथ होना चाहिए, देन आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। This is the minimum qualification. यदि आपका टेंथ है, ट्वेल्थ भी साइंस से है और आपने बीएससी Mlt भी किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, नोट वरी, ठीक है। और एक और दिया इसमें इन्होंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन कि यदि कोई टेंथ ट्वेल्थ उसमें कई सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जहां पर मैट्रिक के बाद कुछ लोग जो है वो वोकेशनल कोर्स कर लिए हैं टेंथ प्लस, जो कि एज ए टेन प्लस टू है, जैसे कि Mlt के वोकेशनल कर लिया उन्होंने, या, अ, कोई अनदर वोकेशनल चलाते हैं जो इसी से कंसर्न करते हैं, तो वो भी मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी से के वोकेशनल कोर्स हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जिनका dmlt है वो भी और जो वोकेशनल किए हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, मतलब इसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो होप सो आपको क्लैरिटी हुई होगी। लेकिन यदि आपने टेंथ किया है और टेंथ प्लस ट्वेल्थ जो है यानी इंटर जो है आपका आर्ट्स से है या कॉमर्स से है और फिर आपने dmlt किया है या आपने बीएससी Mlt किया है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। There is a mandatory to the in twelve with the science. Clear sir? Educational qualification hope so clear हुआ होगा।
देन आपको पे स्केल 25,500 से 81,100 तक का है। लेवल जो है फोर्थ लेवल का आपको लगेगा, 5200 से 20,200 ग्रेड पे है। पेमेंट अच्छा खासा है, डोंट वरी, उसके लिए चिंता नहीं करनी है। ग्रेड पे 2400 है, ठीक है। एज आपको इसमें कितना मांगा इन्होंने दिया है, 18 टू 27 इयर्स, 18 से 27 साल आपकी एज होनी चाहिए। लेकिन इसमें जो अनदर कैटेगरी के लोग हैं उनको एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है। एज की रिलैक्सेशन कितनी है, एस सी एस टी के लोग अगर अप्लाई करते हैं ग्रुप बी एन सी में तो 5 साल, ओबीसी को जो है वो 3 साल, पीडब्ल्यूडी को 10 साल एंड पीडब्ल्यूडी एससी एसटी है तो 15 साल और पीडब्ल्यूडी ओबीसी है तो 13 इयर्स। ये जो है एज रिलैक्सेशन दिया गया, आप इसको भी मेंशन करके ध्यान देके चल सकते हैं। लेकिन ये एज रिलैक्सेशन उन्हीं को मिलेगा जो दिल्ली से बिलोंग्स करते होंगे, क्योंकि रिजर्वेशन कोटा केवल उन्हीं पे अप्लाई होगी। रेस्ट ऑफ जो है आप अनरिजर्व में है, तो अठारह, एटीन टू ट्वेंटी सेवन ईयर्स आपकी एज होनी चाहिए, it should be mandatory. Alright sir, आगे बढ़ते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आता है, यहाँ साफ मेंशन किया गया है the candidate must be citizen of India. कोई भी कैंडिडेट अगर इंडिया का सिटीजन है तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। रेस्ट ऑफ दिया गया है आपको कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन उन्होंने मेंशन किया था वो आप फुलफिल करते हैं कि नहीं, अगर वो फुलफिल करते हैं तो भी आप अप्लाई करना है। थर्ड वन दिया गया है कि जो एज आपको बोला गया ना 18 से 27 साल, तो यदि आपका 27 साल कब तक, 15/9/2023, जिस दिन लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने का, उस दिन यदि आपको 27 ईयर भी फुल फिल कर रहे हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। मतलब लास्ट डेट आपको 15/9/2023 तक का कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। अब कभी जैसा हो गया, मैं एग्जांपल देता हूं, जैसे 15 सितंबर 2023 को मेरा 27 साल एकदम एग्जैक्ट कंप्लीट हो गया, ठीक, लेकिन एग्जाम तो होगा 4 महीने के बाद, रिजल्ट आएगा 2 महीने के बाद, और यानी 6 महीने के बाद, तो जब रिजल्ट आ रहा होगा तब तक मैं 27.5 या 28 साल का हो चुका हूँ, तो मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं? जरूर होगा, क्योंकि मेरी एज जो था वो 15 नवंबर 2023 तक मैं अंडर एज था, ठीक है। इस एग्जांपल से आप होप से इस बात को समझ पाए होंगे। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है, जो मैंने फर्स्ट में वेबसाइट बताया था कि dsssbonline.nic। अच्छा, अप्लाई करने के लिए उन्होंने दूसरा वेबसाइट दिया हुआ, देखिए जो फर्स्ट में वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है, ये वेबसाइट आप अपडेट चेक करने के लिए यूज कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए उन्होंने कोई और थोड़ा सा वेबसाइट में चेंजिंग है, उस वेबसाइट पे आप करेंगे। इन्होंने वेबसाइट दिया हुआ है dsssb dot नहीं, dsssb online, आप वेबसाइट को लिख लेंगे, यहाँ पे दिख रहा होगा dot N I C dot in, ये वेबसाइट इन्होंने दिया हुआ है dsssbonline.nic.in। इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, कब से? <coughs> जो इन्होंने डेट दिया तब से ओपन करेंगे, वहां आपको ऑनलाइन फॉर्म का दिया होगा।
दिया जाएगा आपको पोर्टल, उस ऑनलाइन फॉर्म पे आप पोर्टल पे एप्लीकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन को अप्लाई करने से पहले जितने सारे भी वहाँ टोटल इंस्ट्रक्शन होंगे उस इंस्ट्रक्शन को आप केयरफुली पढ़ लीजिएगा, देन आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। इसमें जो आपको फी दिया गया एप्लीकेशन फी वो हंड्रेड रुपी है। That is this is so marginable कि एक मिनिमम एग्जामिनेशन फी रखे हैं। मैं तो रिकमेंड करता हूं कि हर एक एग्जामिनेशन सेंटर को ये फी रखना चाहिए, this is a very good thing, ठीक है। एक चीज आपको इसमें मैं मेंशन करना चाहूंगा कि कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं हमारे पास, हमेशा जब भी वैकेंसी निकलता है तो हमारे पास बच्चों के इस प्रकार के क्वेरीज आते ही आते हैं कि सर मैंने एप्लीकेशन फॉर्म तो सबमिट कर दिया, मैंने एज ही गलत डाल दिया सर, मैंने सिग्नेचर ही गलत अपलोड किया था, मैंने पिता का नाम ही गलत डाला था। तो एक बात ध्यान से सुन लीजिए कि जब फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो आंख और कान सारे अपनी ज्ञानेंद्रियां जो है वो खोल के आप अप्लाई करेंगे, क्योंकि यदि आप एक बार फॉर्म को सबमिट कर देंगे इसका तो फिर आपको करेक्शन के लिए नहीं देगा ऑप्शन, फिर आपका वही गलत चीजें रह जाएंगी और फिर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। साफ मेंशन किया है कि once online application form is submitted no request for change और करेक्शन मॉडिफिकेशन, यानी कि एक बार अगर आप ऑनलाइन फॉर्म सबमिट कर दिए तो कोई रिक्वेस्ट नहीं माना जाएगा, न चेंजिंग के लिए, न करेक्शन के लिए, न मॉडिफिकेशन के लिए। क्लियर है सर? होप सो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब हम लोग आते हैं सबसे मेन पार्ट पे। इतना तो और भी कहीं यूट्यूब पर आपने देख लिया होगा कि वैकेंसी आ गया है, notification मिल गया होगा, सबसे मेन कितने पोस्ट पे है, कहां से अप्लाई कर सकते हैं, एवरीथिंग। ये जानकारी और भी कहीं से मिली होगी, लेकिन मैंने ये हमारी फर्ज है तो हम इसको भी बताते हैं। हमारा सबसे मेन पार्ट आता है जब भी कोई वैकेंसी आता है तो मैं सब, सबसे पहले कैमरे के सामने खड़ा होता हूं और आपको यही बताने की कोशिश करता हूं कि वैकेंसी तो देखो सर सालों से आते रह रहा है और सालों तक आते रहेगा भी। कितने सारे स्टूडेंट हमारे पास भी पढ़ने आए और पढ़ के सिलेक्शन भी लिए और कितने सारे पढ़ के फेल होके और फिर अपना कोई दूसरा कुछ भी कर रहे हैं, मतलब उनको सफलता नहीं मिली, या तो डिप्रेशन में जी रहे या कुछ और कर रहे हैं। लेकिन ये वैकेंसी आने और जाने की प्रोसेस तो लगी रहेगी, तो इसमें आप कहाँ पे हैं? सबसे बड़ी बात ये आती है, केवल वैकेंसी आना, वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई करना, इससे सिलेक्शन नहीं होता। यदि आप सीरियस हो अपने कैरियर को लेके, यदि सीरियस हो आप अपनी सिलेक्शन को लेकर के, यदि सीरियस हो आप अपनी पढ़ाई को लेकर के, यदि सीरियस हो आप अपने माता पिता के फ्यूचर को लेकर के, तो सबसे फर्स्ट वन इंस्ट्रक्शन कि कोई भी वैकेंसी आए, वैकेंसी को अप्लाई करने से पहले अपने ऐसे दिल पे हाथ रखो और बोलो कि yes you are eligible for it और not, you are prepare for this vacancy और not, you want to achieve this post और नॉट। पहले इस बात को अपने दिल पे रख के बोलो, उसके बाद अप्लाई करो। भले सौ रुपया एप्लीकेशन फी है, लेकिन आने जाने में तो खर्च होगा, कुछ किताबें खरीदोगे उसमें तो खर्च होगा, कुछ कोर्स परचेज करोगे उसमें तो पैसे एक्सपेंस होंगे। और उससे भी बड़ी बात, जब भी आप, मैं एक गरीब का लड़का हूं तो मुझे पता है कि एक गरीब का क्या इंटेंशन होता है उसके माँ बाप का। जब आप किसी भी फॉर्म को अप्लाई करते हो ना, तो आपके माता पिता को सबसे पहले ये उम्मीद होता है कि हो सकता है इस बार हमारा बच्चा का सिलेक्शन हो जाएगा और हमारी स्थिति सुधर जाएगी। आप में से जितने सारे ये वीडियो देख रहे होंगे, मुझे उम्मीद है कि 80% बच्चे ऐसे ही होते हैं जिनके माता पिता को एक्सपेक्टेशन होती है, इंक्लूडिंग मी, माय पेरेंट्स को भी यही रहती थी। अब मैं आप लोगों को पढ़ाने लगा हूं तो मेरा डिपार्टमेंट चेंज हो गया, लेकिन जब मैं फॉर्म अप्लाई किया करता था तब उनकी भी यही हुआ करती थी। फिर हमने उनको सिलेक्शन लेके दिया भी, दिखाया भी। तो आपके भी मुझे पता है कि यही है पेरेंट्स की उम्मीद। तो आपको यदि अपने पेरेंट्स की उम्मीद पे खरा उतरना है तो अभी तक भी यदि आप सीरियस नहीं थे पढ़ाई को, तो एटलीस्ट आज से तो जरूर हो जाओ, क्योंकि इस वैकेंसी को यदि आप अचीव करना चाहते हो रियल में, इस नौकरी को यदि आप करना चाहते हो रियल में, यहाँ सिलेक्शन यदि आप चाहते हो रियल में, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि 138 पोस्ट पे ही वैकेंसी है। आपको क्या करना, आपको एक सीट चाहिए, एक पोस्ट चाहिए आपको, तो आप प्रिपरेशन दिल दिमाग जी तन मन धन सबसे करो, तब जाकर के सिलेक्शन होगा। और फिर नहीं सिलेक्शन होगा ऐसा हो नहीं सकता, मैं ऐसा मान नहीं सकता हूं, इस बात को मैं मानने के लिए तैयार ही नहीं हूं, क्योंकि जिसने अपना 100% दिया उसको रिटर्न 200% मिलता ही मिलता है, ये श्योर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एग्जामिनेशन स्कीम पे। सपोज that आपने अप्लाई भी कर दिया, या आज से अगर यदि आप सीरियस भी हो गए मेरे कहने पे, या आप अपने ही लाइफ को लेकर सीरियस हो गए, तो अब तैयारी स्टार्ट कैसे करेंगे, इसका एग्जामिनेशन स्कीम क्या होगा। देखो, इसके जब भी dsssb का एग्जामिनेशन होता है, ऐसे हमारे पास कुछ पीवाईक्यूज यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पड़े होंगे, उसकी एनालिसिस हम लोग स्टार्ट करेंगे। आपको बताऊंगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बात के लिए मैं अवेयर हूं और आपको भी अवेयर करते रहूंगा। प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करना है उसको भी आगे बाद में मैं बात करूंगा। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि जो एग्जाम लेते हैं सर, इनका एग्जामिनेशन स्कीम क्या होता है, इस बात के मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं। जब भी dsssb एग्जाम लेता है तो वो आपको एनालिसिस 2 या 4 क्वेश्चंस में नहीं करना चाहता। कई सारे ऐसे एग्जाम है ना जहां पे 100 मार्क्स के एग्जाम होते हैं, यहां पर भी एग्जाम जो है वो दोनों पैटर्न में होगा। जैसे सभी पैटर्न एग्जाम होते हैं, एक, एक पैटर्न होगा नॉन टेक्निकल, एक पार्ट होगा नॉन टेक्निकल का। जितने सारे भी यदि स्टूडेंट इस क्लास को देख रहे हैं तो थोड़ा सीरियस होकर देखिए। और मैं हमेशा कहता हूं I am not a YouTuber. मैं यहाँ जब खड़ा होता हूं तो मैं केवल इसलिए नहीं खड़ा होता हूं कि मेरे वीडियोस पर लाइक आएंगे, व्यूज आएंगे, सब्सक्राइब आएंगे, आप शेयर करो, दबा के ठोको, ऐसा कभी मैं कहता हूं क्या? नहीं। मैं जब भी यहाँ खड़ा होता हूं, देखो मुझे जितना एक्सप्लोर होना था एक्सप्लोर हो लिया मैं। यार 1 लाख से भी ज्यादा लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं हमारे चैनल को, 40 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने मुझे देखा है अभी तक, केवल यूट्यूब पे, और प्लेटफॉर्म पे अलग छोड़ दो।
तो मुझे यहाँ केवल खड़ा इस स्वार्थ में नहीं होना है कि मुझे और एक्सप्लोर तो मैं करता रहूंगा, आप लोगों के लिए अच्छा काम, भलाई का काम तो होता ही रहूंगा, लेकिन मैं इतना सफिशिएंट एक्सप्लोर हो चुका, कहीं भी जाता हूं तो सौ लोग मुझे पहचानने वाले मिल जाते हैं। तो मैं केवल यहाँ एक्सप्लोर होने के लिए नहीं खड़ा हूं। मैं यदि यहां खड़ा होता हूं, कुछ कहता हूं, तो उसका एक सेंस है, that is एक गोल है, एक मेरा स्वार्थ है ये कि हमारे बच्चों का कुछ भला हो, ताकि मेरे अगर कुछ कड़वा कह देने से, मेरे कुछ समझा देने से यदि एक बच्चे का भी नसीब बन जाता है, एक बच्चे का भी फ्यूचर अगर सिक्योर हो जाता है, तो मैं अपने आप को सफल मानता हूं। और ऐसे हमने कई बच्चों को सफल करवाया है। मैं जब भी खड़ा होता हूं पढ़ाने के लिए, आता हूं इस बात पे भी, देखिए हमारे क्लास में जब भी बच्चे आते हैं तो थोड़ा डिटेल में पढ़ने और जानने के लिए आया कीजिए, ऐसा हमेशा मैं कहता हूं, क्योंकि मैं शॉर्ट में पढ़ाऊंगा नहीं, यूट्यूबर हूं नहीं, तीस सेकंड का मुझे वीडियो नहीं बनाना है। मैं हमेशा कहता हूं कि जो दवा सबसे कड़वा होगा, क्योंकि मैं हमेशा कड़वा बोलता हूं कमरे के सामने आप लोगों के लिए, जो दवा सबसे कड़वी होगी ना वो सबसे ज्यादा इफेक्टिव होगा। मेडिसिन जानते हो, बच्चों को मेडिसिन आपने देखा होगा सबसे ज्यादा मीठे होते हैं। बच्चों के मेडिसिन ऑलमोस्ट 98% मेडिसिन जो होते हैं वो स्वीट्स मीठे बनाए जाते हैं। क्यों पता है? ताकि वो मीठा फ्लेवर रहेगा तो वो पी लेगा। बच्चा है ना, मुंह टेढ़ा करेगा, उल्टी कर देगा। सपोज that ciprofloxacin या सेफोडॉक्सिन का मेडिसिन बना रहा था, मैं छोड़ो एक एग्जांपल देता हूं फिर आता हूं इस पे, ध्यान से सुनना। कड़वे बोल के कितने असर होते हैं उस बात को सुनना जरा। अगर सेफोडॉक्सिन का कोई सिरप बनाया कंपनी ने बेबी के लिए, इनबॉर्न के लिए, चिल्ड्रन के लिए, उसको अगर फ्लेवर मीठा देना था तो यदि 100 ml का, यदि 100 ml का सेफोडॉक्सिन बना रहा था तो उसमें 80 ml जो है सेफोडॉक्सिन मिलाएगा और प्लस 20 ml जो है उसको शुगर मिलाना होगा, तभी मीठा बनेगा। या 30 ml sugar बनाना मिलाना होगा और 70 ml जो है वो सेफोडॉक्सिन मिलाना होगा, तभी वो मीठा बनेगा। यानी कि 70% ही इसमें या 70 ml ही सेफोडॉक्सिन डाला। यदि हम एडल्ट का कोई सेफोडॉक्सिन सिप्रोफ्लॉक्सासिन का अगर खरीदने जाए टैबलेट तो 100% होगा। खाएंगे कड़वा लगेगा, बच्चा वाला पिएंगे मीठा लगेगा, लेकिन इफेक्ट कौन सा ज्यादा हुआ? जिसमें 100% था। मतलब यानी कि जो हमें मीठा मिल रहा था, जो हमें मधुर मिल रहा था, उसमें कुछ ना कुछ मिलावट थी, और जो कड़वा था वो एब्सोल्युटली था, वही करेक्ट ज्यादा कर सकता था। ऐसे ही है पढ़ाने में, यदि मैं यहां मधुर बोलना स्टार्ट कर दूं, यदि मैं कुछ मिलाना के बोलना स्टार्ट कर दूं, तो ये समझ जाओ कि मेरा 20% उसमें शुगर मिला दिया मैंने, यानी मैंने 80% ही सही चीज दिया, 20% मिला के दिया तुम्हें।
मुझे मिलावट नहीं करनी, तुम्हें हंड्रेड परसेंट देना है और वही कड़वा मेडिसिन तुम्हें सुधारेगा। तो थोड़ा कड़वे वर्ड में बोलता हूं, इसके आगे भी कुछ कहूंगा आपके लिए, वो आप एक्सेप्ट करना। और वो ऐसा नहीं कि हवा में मैं बोल रहा हूं, उसको एनालिसिस करना अपने ऊपर और फिर काम करना उस पर, तैयारी के लिए स्ट्रेटेजी फिर ही बनाना। देखो बिना स्ट्रेटेजी और बिना प्लान के कुछ आप नहीं कर सकते, केवल हवा में बातें बोलने से नहीं होता। तो इसका जो एग्जाम होता है, dsssb का एग्जाम भी होता है, वो दो पार्ट में होता है, एक होता है नॉन टेक्निकल और एक होता है technical part. Second one technical. As it is all the exams asking by the all govern councils, जैसे सभी एग्जाम्स होते हैं लैब टेक्नीशियन के, लैब टेक्नोलॉजिस्ट के, वैसे इसका भी है टेक्निकल नॉन टेक्निकल। लेकिन डिफरेंस क्या है? डिफरेंस इसमें यह है कि टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों के इक्वल मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसमें टेक्निकल में भी जो है सर वो हंड्रेड क्वेश्चंस होगा, सॉरी नॉन टेक्निकल में भी हंड्रेड क्वेश्चंस होगा, एज वेल एज टेक्निकल में भी जो है वो हंड्रेड क्वेश्चंस होगा। टोटल नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस जो होगा वो एमसीक्यूज पूछे जाएंगे और वो कितने होंगे, टू हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे। समय आपको दिया जाएगा दो घंटे का, यानी कि साठ दूना का एक सौ बीस। टू हंड्रेड एमसीक्यूज को सॉल्व करने के लिए वन ट्वेंटी मिनट का आपको समय दिया जाएगा। ऑलराइट, हंड्रेड नॉन टेक्निकल से और हंड्रेड टेक्निकल से। ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, टीयर वन, एक ही साथ एक बार बैठोगे दो सौ मार्क्स के एग्जाम आपको कर देने होंगे। टोटल नंबर जो होता है वो भी टू हंड्रेड का नंबर होगा। अब अभी से कान खोल के सुनो, मैं बता देता हूं, जिस भी स्टूडेंट का, मुझे पता है इसे मोस्ट ऑफ सबके सब जनरल में अप्लाई करेंगे क्योंकि इंडिया के ऑल ओवर कंट्री से अप्लाई कर रहे हैं, तो जिस भी स्टूडेंट का टोटल मार्क्स वन सेवेंटी प्लस होने वाला है या वन सिक्सटी प्लस तो मिनिमम मानो, वन सिक्सटी प्लस तो आपको रखना होगा, वन सिक्सटी फाइव प्लस, तभी आपको सिलेक्शन होगी, अन्यथा नहीं होगा। तो जो बच्चे इस कॉन्सेप्ट के साथ अपनी प्रिपरेशन करते हैं कि केवल मेरी नॉन, केवल मेरी टेक्निकल पार्ट जो है वो बहुत स्ट्रांग है and I will achieve my the exam, जो हर एक एग्जाम के प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी में मैं कहता हूं, उनका नहीं होगा। कहते हैं ना कि मेरा टेक्निकल पार्ट बहुत अच्छा है, मैंने हर एक सब्जेक्ट को ऐसे पढ़ रखा है जैसे मुझे जबान पे याद है, तो भी कितना मार्क्स आप मैक्सिमम ले आओगे? हंड्रेड मार्क्स ही तो लाओगे, क्योंकि टेक्निकल क्वेश्चंस कितने हैं? हंड्रेड ही, और हंड्रेड में सिलेक्शन होनी ही नहीं है। यानी कि इस बार यदि सिलेक्शन लेना है तो दोनों पार्ट पढ़ना है आपको, नॉन टेक्निकल और टेक्निकल। अब अभी जस्ट आप तुरंत नीचे कमेंट मत करना कि सर नॉन टेक्निकल कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि उस बारे में भी बताने वाला हूं, थोड़ा पेशेंस रखो।
मैंने एक बार dsssb का इस, इसी फॉर्मेट का एग्जाम दिया है, तो पीवाईक्यूज और भी एक बार लगता है 2018 में शायद इसका एग्जाम हुआ था, और एक बार लगता है शायद 2015 में, मैं एग्जैक्टली याद नहीं हूं लेकिन मुझे इतना याद है। तो वो पीवाईक्यूज 2 साल के होंगे, मैं देखूंगा कहीं से सर्च करके निकालूंगा, आपको बताऊंगा कैसा क्वेश्चन पूछता है। तो यदि सिलेक्शन लेना है तो आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों पढ़ना है। नॉन टेक्निकल में सर 5 पार्ट इन्होंने दिया हुआ है क्लियर मेंशन करके। जनरल अवेयरनेस, नॉन टेक्निकल में 5 पार्ट दिया हुआ इन्होंने, general awareness, general intelligence and reasoning ability, arithmetics and numerical ability, test of Hindi language and comprehension as well as test of English language and comprehension. 20 marks of each sector. कितने पार्ट आपके पूछे गए हैं? 5। सबसे फर्स्ट वन इन्होंने दिया हुआ है जीके का पार्ट, ठीक है। सेकेंड पार्ट इन्होंने दिया हुआ है रीजनिंग का। थर्ड पार्ट इन्होंने दिया हुआ है मैथमेटिक्स का। फोर्थ पार्ट इन्होंने दिया हुआ है हिंदी लैंग्वेज का। देखिए ध्यान से सुनिए, हिंदी लैंग्वेज का, हिंदी लैंग Hindi language and comprehension, and comprehension. And fifth part जो इन्होंने दिया है वो है that is the English language and comprehension. English subject नहीं, इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज। 5 पार्ट दिया हुआ है and each part contain 20 marks. That means कि 20 into 5 is equal to 100 marks, यानी your non technical part is of 100 marks as well as the technical part is also contain the 100 marks. And second part कौन सा है? सेक्शन बी है, that will the objective type multiple choice question on the subject concern as per the qualification prescribed for the post. जो आपने dmlt और bmlt के सब्जेक्ट्स में जो क्वेश्चंस पढ़े हैं उनसे एमसीक्यूज पूछे जाएंगे। यानी टेक्निकल पार्ट्स में आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो था नॉन टेक्निकल के। टेक्निकल के लिए, टेक्निकल के लिए जो आपको सब्जेक्ट्स पढ़ना है वो पढ़ना है हिमेटोलॉजी, हिमेटोलॉजी, सेकेंड आपको पढ़नी है बायोकेमिस्ट्री, थर्ड आपको पढ़नी है ब्लड बैंक, फोर्थ आपको पढ़नी है हिस्टो एंड साइटो, फिफ्थ आपको पढ़नी है anatomy and physiology, human anatomy and physiology not on animal, six आपको पढ़नी है clinical pathology and body fluids and body fluids, and seventh one पढ़नी है आपको माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी में आपको बैक्टीरियो, वायरो, पैरासाइटो एंड इम्यूनो पढ़नी है। लेस माइकोलॉजी से जो क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। तो यहां पर हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और चार, दस, दस subject at least, haemato, biochemistry, blood bank, histo and cyto, anatomy, physio and micro along with the clinical pathology. इतने सब्जेक्ट आपको टेक्निकल में पढ़ना है और इतने सब्जेक्ट आपको नॉन टेक्निकल में पढ़ना है। इसके भी 100 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और इसके अभी आपको 100 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेकिन फर्क क्या है दोनों में, डिफरेंस क्या है कि इसको आपने पढ़ रखा है पहले भी, इसका आपको रिवीजन करना है, ये मैं जानता हूं। जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको फिर पढ़ना भी है, कैसे पढ़ना उस पर भी हम लोग आते हैं। फर्क दोनों के सेक्शन में क्या डिफरेंस है, इस बात पे पहले डिस्कशन करते हैं, इस बात पे पहले चर्चा करते हैं। डिफरेंस ये है सर कि इसमें सेपरेटेड है कि जीके से 20 नंबर का ही क्वेश्चन पूछेगा, रीजनिंग से 20 नंबर का ही पूछेगा, मैथ से 20 नंबर का ही पूछेगा, लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों से 20-20 का ही पूछेगा। लेकिन यहां पर सेपरेटेड नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप हिमेटोलॉजी 10 बार पढ़ लोगे, पीएचडी कर लिया, बायोकेमिस्ट्री छुआ भी नहीं, तो आपके मार्क्स 100 आने वाले हैं, ऐसा नहीं। यहां पे आपको सभी सब्जेक्ट को पढ़ना होगा इक्वली और इक्वल कंसंट्रेशन के साथ ध्यान दे करके। सबसे पहले आता हूं नॉन टेक्निकल पे, फिर आऊंगा टेक्निकल पे। अब तो बोलोगे सर हम लोग भी जो पढ़ाते हैं वो तो टेक्निकल पार्ट ही पढ़ाते हैं, नॉन टेक्निकल इसको कैसे प्रिपेयर करें? देखो स्ट्रेटेजी अपनी बनाओ कि पढ़ने के लिए अगर यदि आपको अचीवमेंट चाहिए इस पोस्ट में तो आज से पढ़ना आपको कम से कम, मजाक नहीं, 7 से 8 घंटे पढ़ना पड़ेगा। यदि आप 7 घंटे अपने लिए समय निकाल पाते हो, कम से कम इस इंटायर इन्वायरमेंट को छोड़ दो, कम से कम इसका एग्जाम जैसे 15 सितंबर तक तो लगभग ये आपको फॉर्म भरवा रहे हैं, उन्नीस सितंबर तक। एक सेकंड एक सेकंड, मैं एनालिसिस कर लेता हूँ, लाइव एनालिसिस कर ही लेता हूँ, फिर आगे चलता हूँ आपको। पंद्रह सितंबर तक तो ये आपको फॉर्म भरवा रहे हैं, ठीक है। तो अक्टूबर और नवंबर में प्रिपेयर होंगे, अगर मिनिमम भी हम लोग लेके चले, अक्टूबर और नवंबर में प्रिपेयर करेंगे क्वेश्चंस, और यदि आपके एडमिट कार्ड्स और सारे डिटेल्स चेक करेंगे भी, तो हार्डली से हार्डली आपको लास्ट ऑफ नवंबर या दिसंबर में आपको एग्जाम हो सकता है। यदि मैं मिनिमम लेके चल रहा हूं तो मैक्सिमम में और भी एक्सटेंड हो सकता है, जो कि गवर्नमेंटल वर्क होते हैं थोड़ा, लेकिन आप दिसंबर तक अराउंड लेकर के चलो। अभी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चार से पांच महीने आपको पढ़ने के लिए समय है मिनिमम, क्योंकि हम मिनिमम ही लेके चलते हैं। समय बच गया तो और रिवीजन करेंगे और पढ़ेंगे। तो इन चार मंथ में यदि आपको अपनी कंटेंट, चूंकि ये टेक्निकल पार्ट इतना बड़ा कंटेंट होता है ना सर कि तीन साल साढ़े तीन साल का सिलेबस होता है, और उसको आपको कंप्लीट करना, आपको कंप्लीट करना है, हमारे तरफ से कंप्लीट हो जाएगा, आपको कंप्लीट करना है चार महीने के अंदर, पांच महीने के अंदर। तो आपको एटलीस्ट सात से आठ घंटे अपने लिए समय निकालना होगा कम से कम। इस चार से पांच महीना जो है अपने रिलेटिव्स को भूल जाओ ना। कौन रिलेटिव्स किसको काम आता है यार, मैं खुल के बोलता हूं, किसी का रिलेटिव्स किसी को काम नहीं आया है। यदि तुम्हारे पैकेट में पैसा होगा, तुम्हारे जेब में पैसा होगा, तुम सफल होगे, तुम सक्सेस होगे ना, तो सारे रिलेटिव्स तुमको तुम्हारे साथ होंगे। यदि तुम बेरोजगार होगे ना, यदि तुम्हारे पैकेट में पैसा नहीं होगा, तो तुम्हारा फोन लोग इग्नोर मार देंगे। तो रोड पे चल रहे होगे ना, सामने से देख लेंगे वो आ रहा है तो रास्ते चेंज कर लेंगे, और तुम्हारे बारे में सैकड़ों तुम्हारे बैक एंड पीछे में बात करेंगे, तुम्हारे माँ बाप को ताना दे करके। तो कोई किसी का फ्रेंड, कोई किसी की के, के रिलेटिव्स, कोई किसी के मामा, चाचा, फुआ, दादी, काकी, कोई किसी का काम नहीं आता, नहीं आता। It is it is a constant innocent language, ये नहीं आता। सभी रिश्ते अपने स्वार्थ में होते हैं, तो थोड़ा तुम भी छह महीने के लिए अपना स्वार्थी बन जाओ। छह महीने के बाद फिर सारे रिलेशन जो है वो निभाना। छह महीने तक अपनी पढ़ाई के लिए सात घंटे निकालो, ड्यूटी करने के बाद भी, कोई अगर ड्यूटी कर रहे होंगे तो मल्टीपल कर भी रहे होंगे। टाइम निकालने के बाद सबसे फर्स्ट वन जो है आपको नॉन टेक्निकल की बात करनी है कि इनकी पढ़ाई स्टार्ट कैसे करनी है। मैं हमेशा कहता हूं कि आप मेडिकल स्टूडेंट हैं और मेडिकल स्टूडेंट को ए पार्ट जो जीके पार्ट है इसको कंप्लीट कर पाना सबसे ज्यादा टफ होता है, क्योंकि ए जो है सर इसको कंप्लीट नहीं किया जा सकता, ये बहुत बड़ा सिलेबस होता है। एसएससी, यूपीएससी, बीपीएससी लेवल के लोग प्रिपेयर कर पाते हैं उसको, वो भी हंड्रेड परसेंट नहीं। जो मल्टीपल टैलेंटेड है, हाईली टैलेंटेड, वो तो कर ही लेते हैं। तो हमें इतना और भी पढ़ना है तो इसको कैसे कंप्लीट कर पाएंगे? तो इसको कंप्लीट करने के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि केवल इसमें जीके में जो है मोस्ट ऑफ आपको करंट अफेयर से ही क्वेश्चंस आते हैं।
यदि आप कोई करंट अफेयर की मैगजीन खरीद पाते हैं तो उसको खरीद के पढ़ लीजिएगा, समय मिलता है तो। नहीं अगर पढ़ पाते हैं तो रोज कम से कम अखबार पढ़िए दिमाग खोल करके, क्योंकि अखबार में मोस्ट ऑफ करंट अफेयर्स आते हैं। अखबार में वो करंट अफेयर्स पढ़ने हैं जो अफेयर कंट्री, स्टेट या इंटरनेशनल से रिलेटेड हो। वो अफेयर नहीं पढ़ना है कि किसी ने 40 साल के ताऊ ने 20 साल की लड़की लेके भाग गया, वो अफेयर नहीं पढ़नी है आपको अखबार में। करंट अफेयर वो पढ़नी है जो स्टेट से, जो कि सोसाइटी से रिलेटेड हो, वो करंट अफेयर से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये आप कोई मैगजीन ले लो करंट अफेयर्स की, कम से कम साल भर की, उससे लेकर पढ़ लो, या अगर नहीं पढ़ पाते हो तो अखबार पढ़ो। इसको, इस पे बहुत ज्यादा नहीं आप अचीव कर सकते हो, जो आपके दिमाग में फंसेगा वही क्वेश्चन आप पुटअप कर पाओगे। रेस्ट ऑफ इन चार को आप प्रिपेयर कर सकते हो। इनको चारों को प्रिपेयर करने के लिए आपको बुक्स खरीदना होगा। रीजनिंग के लिए भी बुक्स खरीदना होगा, मैथ्स के लिए भी बुक खरीदना होगा, हिंदी लैंग्वेज एंड कॉम्प्रहेंशन के लिए भी खरीदना होगा, इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रहेंशन के लिए भी खरीदना होगा। हिंदी और इंग्लिश में जो है लैंग्वेज में आपको हिंदी और ग्रामर और हिंदी व्याकरण और इंग्लिश ग्रामर पूछे जाएंगे। और कॉम्प्रहेंशन में जो है वो एक गद्यांश आपने पढ़ा होगा जब नाइन टेंथ में होंगे तो, जैसे एक छोटा स्टोरी देता है और एक क्वेश्चन पूछेगा, मैं कंफर्म अभी बता रहा हूँ, एकदम नोट्स में लिखना कि आपको एक 20 लाइन की स्टोरी दे देगा और उसमें से नीचे में 5 क्वेश्चंस बना देगा। सबसे ज्यादा मार्क्स जो उठते हैं कॉम्प्रहेंशन से, और बहुत इजी होता है। एक स्टोरी देगा 20 लाइन के और नीचे में उससे 5 क्वेश्चन पूछ देगा, 5 नंबर तो आने ही आने एकदम कंफर्म है। अब वो, वो पांचों क्वेश्चंस के आंसर जो है वो आपको ऊपर में जो स्टोरी दिया है उस स्टोरी से छांट के लिखना है, छांट के टिक करना है, लिखना भी नहीं, केवल एमसीक्यू टिक करना है। तो ये इंग्लिश में भी देगा, इंग्लिश लैंग्वेज में भी एक स्टोरी दे देगा, एक हिंदी में भी दे देगा, तो आपके यहां से मार्क्स उठेंगे। रेस्ट ऑफ हिंदी और इंग्लिश ग्रामर आपको कंप्लीट करना है और मैथ और रीजनिंग आपको कंप्लीट करना है। इसके लिए किताब खरीदना होगा, बुक्स खरीदना होगा। सबसे पहले मैं बात करता हूं मैथ और रीजनिंग के लिए। मैथ और रीजनिंग दोनों के लिए बुक्स जो है आपको लूसेंट पब्लिकेशन की बुक खरीदनी होगी। लूसेंट के मैथ के लिए पहले ये बुक खरीदो, कंप्लीट मैथमेटिक्स पार्ट 1 खरीदना है, पार्ट 2 नहीं। पार्ट 2 और पार्ट 1 पढ़ लेंगे तो एसएससी लेवल की मैथ पढ़ लोगे आप। इसमें जो है सारे के सारे, अच्छी बात क्या है कि सभी ये जो बुक्स की मैं बता रहा हूं आपको, ये बुक्स दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों। आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो उस लैंग्वेज का बुक खरीद लो, ठीक है। ज्यादा महंगा भी नहीं। देखो पढ़ना है तो कुछ एक्सपेंस करना होगा, आप हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं अपने लाइफ पे, ठीक है ना। तो ये, ये रोना मत रोने लगना कि मैं बहुत गरीब हूं सर, मैं बुक नहीं खरीद सकता। कई बच्चे रोते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि देखो स्टूडेंट को परेशानी नहीं होता, मैं भी स्टूडेंट लाइफ में रह चुका हूं और मैं अभी भी स्टूडेंट हूं। लेकिन जब मैं स्टूडेंट लाइफ में भी था ना, तो मैं अपने जूते पे, अपने टी शर्ट पे, अपने बाल में लगाने वाले जेल पे, ये फेस में लगाने वाले पाउडर पे नहीं करता था एक्सपेंस। मैं वो सारे पैसे किताब लेने पे, कॉपियां लेने पे, देन आपको मैगजीन्स खरीदने पे, इन सब पे एक्सपेंस उठाया करता था। और आप लोगों जस्ट उल्टा हो, क्या रील्स बनाने के लिए यार बाल जब तक नीले नहीं करवाएंगे कैसे होगा, है ना। तो इतनी तो हमारे पास आज के समय में सबके पास पैसा होता है कि दो ढाई सौ तीन सौ का बुक सब खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले आपको mathematics complete mathematics part one ये बुक खरीदना है। इस बुक्स के कंटेंट में आप देखना ना, विषय सूची में सारे दिए गए हैं, प्रॉफिट एंड लॉस, समय दूरी, वर्गमूल, घनमूल, सांख्यिकी, ये सारे जो भी मैथ के क्वेश्चन दिए हैं सबके मैथ के क्वेश्चंस आपको पर डे एक घंटा सॉल्व करना होगा। सभी के क्वेश्चंस आप सॉल्व करो, कम से कम एक घंटे रोज प्रैक्टिस करो, सभी कंटेंट आप कंप्लीट करोगे तब जाकर जो है बीस मार्क्स में से पंद्रह अठारह उठाने के काबिल बनोगे। रीजनिंग के लिए आपको वर्बल रीजनिंग की बुक्स जो लूसेंट की है वो खरीदनी है और रीजनिंग को भी पर डे आपको एक घंटे कम से कम प्रैक्टिस करना है। दो के लिए बुक्स हो गए। बुक्स उठा करके इसमें कंटेंट जो दिए गए विषय सूची देखो, ये भी दोनों लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज में आप प्रेफर करो हिंदी इंग्लिश उसमें खरीद सकते हो। अब ये मत बोल देना कि मैं कोई किताब बेच रहा हूं, मैंने कोई लिंक दे दिया कहीं, ऐसा कुछ नहीं। मेरे को कोई एडवर्टाइजमेंट के लिए दिया है ऐसा भी कुछ नहीं। एक स्टूडेंट ने एक बार हमें बोला था कि सर आप जो बुक्स बेचे थे ना मैंने उसी को खरीदा है। मैंने बोला मैंने कौन सा बुक्स बेचा है भाई, मेरा तो ऐसा कोई बुक्स है नहीं। तो आप एक वीडियो में बताया था ना कि ऐसा वाला बुक्स खरीद लेना है। मैंने बोला मैं अपने बेस्ट जजमेंट पे तुम्हें रिकमेंड किया था ना कि मैं बेचा था तुमको। आपको जचता है तो लीजिए, नहीं जचता है तो और भी लॉट ऑफ मार्केट में सैकड़ों किताबें, कोई भी खरीदिए, कहीं से भी प्रिपरेशन कीजिए। बस मेरा एक गाइडिंग है, वो गाइडिंग के थ्रू, क्योंकि आपके पास समय कम है, समय कम में कम समय में ज्यादा पढ़ना है, उसके लिए आपको बताया जा रहा है, बस इतना ही है मेरे पास और कुछ नहीं। मैथ और रीजनिंग के लिए बुक्स आपको खरीदना है। देन आपको हिंदी और इंग्लिश के लिए मैंने बोला कि हिंदी ग्रामर, हिंदी व्याकरण और इंग्लिश ग्रामर कंप्लीट करना है, तो आप उसके लिए सामान्य हिंदी और जनरल इंग्लिश दोनों खरीदेंगे। ये हिंदी और इंग्लिश के लिए किताब होगी। इसमें आपको सारे हिंदी ग्रामर, चाहे संज्ञा हो, सर्वनाम हो, वर्ण हो, विशेषण हो, संधि हो, सारे दिए गए होंगे। तो आप इससे कंप्लीट हिंदी पढ़ो। और इसमें इस प्रकार के एग्जाम्पल गद्यांश पदांश भी दिए जाते हैं। मैंने बोला था ना कॉम्प्रिहेंशन, तो कॉम्प्रिहेंशन की तो तैयारी हम लोग नहीं करते हैं, क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन को जरूरी नहीं कि जो इस बुक में दिया होगा वही एग्जाम में पूछेगा। तो कॉम्प्रिहेंशन तो आप स्टोरी पढ़ के पता लगा जाता है, वहां से हो जाएगा। लेकिन हिंदी हिंदी व्याकरण और इंग्लिश ग्रामर दोनों आप इससे कंप्लीट पढ़ सकते हो। अच्छा, इंग्लिश वाले में थोड़ा सा आपको जैसे इंग्लिश का नाम आता है आपको भय लगने लगता है तुरंत, अरे इंग्लिश पढ़ना यार बहुत बड़ी तकलीफ। ऐसा नहीं है। ये जो इंग्लिश ग्रामर की बुक है ये जो है हिंदी इंग्लिश एडिशन में अवेलेबल है, मतलब कि इसमें जो है इंग्लिश ग्रामर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मिक्स करके भी सिखाया है।
केवल इंग्लिश लैंग्वेज नहीं है, तो आप लैंग्वेज देख लेना कि आपको किस लैंग्वेज का खरीदना है। आपको केवल इंग्लिश लैंग्वेज का भी खरीद सकते हो या हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्स एडिशन भी इसको ले सकते हो आप, यदि आपको समझ में वैसा ही आता है तो। ठीक है सर, ये आपको नॉन टेक्निकल पार्ट इस प्रकार से कंप्लीट कर सकते हो। मैंने यहाँ जीके की भी बुक लगा रखा था, आप चाहो तो इसको खरीद सकते हो, लेकिन इसको पढ़ पाना इतना संभव नहीं है। ये छोटा सा बुक लगता है लेकिन बहुत बड़ा बुक है। तो जीके के लिए आप जो है आप करंट अफेयर्स देखते रहो न्यूज़पेपर से, मैगजीन से, वही सफिशिएंट होगा। ऑलराइट, इस प्रकार से आप बीस पच्चीस सौ नंबर के एटलीस्ट एटी मार्क्स के तो कंप्लीट करोगे ही करोगे। और ये जब अखबार पढ़ते रहोगे ना जीके वाला, तो मेरा बिलीव मानो, क्योंकि सारे के सारे यही पूछते हैं कि सुनील छेत्री ने अभी कौन सा गोल दागा था दो साल पहले, यही पूछते हैं वो। सारे करंट अफेयर से मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस आते हैं और स्पोर्ट्स से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा आपको करंट अफेयर्स में क्वेश्चन पूछा जाता है, वो पूछा जाता है मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स, जो जैसे केंद्र सरकार और राज्य सरकार, केंद्र सरकार के जो है फॉरेन मिनिस्ट्री में क्या क्या चल रहा है, नीति आयोग में क्या क्या चल रहा है, ये सब जो है करंट अफेयर्स से थोड़ा ज्यादा उठाते हैं वे लोग। तो आप बस अखबार में अपडेटेड रहो, करंट अफेयर्स जो जीके बीस नंबर का है उसमें से मुझे लगता है कि पंद्रह बीस मार दोगे, क्योंकि वो जनरल हमारे रोज के डेली लाइफ से पूछते हैं ना क्वेश्चंस, तब जाके आप नॉन टेक्निकल कंप्लीट कर पाओगे। अब आता है टेक्निकल पार्ट जो हम लोग पढ़ा रहे हैं आपको। सेकेंड पार्ट जो है वो है that is the technical part. Hope so आपको नॉन टेक्निकल की गाइडेंस हो गई होगी कंप्लीट। यदि फिर भी किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन रहेगा तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट के थ्रू, वीडियो में कमेंट कीजिए और आपको बेस्ट रिप्लाई जो होगा हो जाएगा। हंड्रेड मार्क्स को आप उसको इस तरीके से कंप्लीट करना है और आपको सात घंटे मैंने बोला है तो आपको सात घंटे में से ज्यादा टाइम, चार घंटे टाइम जो है आपको नॉन टेक्निकल को देना है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आपने नॉन टेक्निकल पहले पढ़ा नहीं, टेक्निकल पार्ट आपने कुछ ना कुछ तो पढ़ा होगा। टेक्निकल पार्ट को एटलीस्ट तीन घंटे पर डे टाइम देना है, सात घंटे मिनिमम आपको पढ़ना ही पढ़ना होगा। और इस सात घंटे में बैठ करके ना तो आपको रील छेड़नी होगी, ना तो रील देखना होगा, ना तो गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के मैसेजेस पढ़ने होंगे, और ना ताऊ चाचा मामा काके किसी का भी फोन हो तो रिसीव करने होंगे। अर्जेंट हो तो अलग बात है, अर्जेंट कैसा मत कर देना कि सर ने मना किया तो अर्जेंट कॉल भी नहीं रिसीव कर रहे, वो नहीं, ठीक है। इन सात महीनों में, चार से पांच छह महीनों में आप कोई ब्रेकअप की भी बातें नहीं करेंगे और कोई इमोशनली डिटैचमेंट की भी बात नहीं करेंगे, केवल अपनी फोकस कंसंट्रेशन रखेंगे प्रिपरेशन पे। अब आते हैं टेक्निकल पार्ट। टेक्निकल पार्ट की यदि आपको प्रिपरेशन करना है तो हमारे पास RanKplus the learning app पे दो बैच चल रहे हैं, एक lab फाउंडेशन 2.0 और एक lab फाउंडेशन 1.0। तो मैं ऐसा रिकमेंड करूंगा क्योंकि इसका जो है एग्जाम बहुत जल्दी हो जाएगा, चार से पांच महीने में हो जाएगा, छह महीने में। तो 2.0 जो है अभी स्टार्ट हुआ है, तो 2.0 का सिलेबस जो है वो 2024 में जाके कंप्लीट होगा। तो उस बैच को न ज्वाइन करके आप 1.0 ज्वाइन करेंगे तो it will better beneficial for you.
1.0 में ज्वाइन करने के बाद आपको क्या होगा कि जितने भी आपके टेक्निकल पार्ट के क्लासेस हैं वो रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस आपको पढ़ाए जा चुके हैं और वहां पे अवेलेबल हैं और उनके नोट्स भी अवेलेबल हैं। तो आप पहले जो पढ़ चुके हैं और जो नहीं भी पढ़ चुके हैं, सभी स्टूडेंट जो है वीडियो लेक्चर्स देख के अपना रिवीजन करेंगे, ताकि सारे के साथ देखिए आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे चार पांच साल से पढ़ाई छोड़ चुके हैं, टॉपिक से जो है डिटैच हो चुके हैं, आपको याद ही नहीं हो टॉपिक, और क्वेश्चंस वही टॉपिक से अंदर से पूछ देगा, एमसीक्यू से नहीं पूछेगा, क्वेश्चंस आपको टॉपिक से पूछ देगा। तो आप वो टॉपिक पढ़े होंगे, रिवीजन करेंगे, याद करेंगे तभी तो होगा। तो आप सभी वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से आप टॉपिक को रिवाइज कीजिए। कंप्लीट नोट्स आप लिखने मत बैठ जाना अभी, जो facts facts main important notes, जैसे मैं पढ़ रहा हूं, आप पढ़ रहे हो हेमोस्टेसिस, क्या पढ़ रहे हो? हेमोस्टेसिस का एक टॉपिक पढ़ रहे हो, यानी कि blood clotting mechanism, blood clotting mechanism, आप ये टॉपिक जो है वो पढ़ रहे हो, ठीक है। इसमें आप extrinsic pathway, intrinsic pathway, common pathway, तीनों पाथवे पढ़े। ये पूरा आपको जो है वो हो जाएगा चार पांच लेक्चर का पार्ट। तो चार पांच लेक्चर्स में जो आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनेंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको लेक्चर के ड्यूरिंग में मैं भी बताते चलता हूं और आपके से जो लगता है वो आप नोट्स में लिखते जाइए, ताकि उसको बाद में आप रिवीजन कर पाएंगे फिर से। और इस प्रकार से करते हुए कंप्लीट सिलेबस को वहां लगभग साढ़े तीन चार सौ लेक्चर्स है वो आप कंप्लीट कीजिए। अब दूसरा पार्ट, पूरा के पूरा टॉपिक आपने सारे के सारे रिवीजन कर ली, आपको माइंड में ताजा हो जाएगा, तब क्वेश्चंस कुछ भी पूछा जाएगा तो आप वहां उसको डील्स कर पाओगे। दूसरा पार्ट आता है टेस्ट का। जब आप टेस्ट वहां पर अवेलेबल है, हर मंथ में टेस्ट भी हो रहे हैं, जो पहले टेस्ट हो चुके होंगे वो भी वहां पे अवेलेबल है, आप उन्हें भी दे सकते हो कभी भी। तो ऐसा नहीं क्लास ज्वाइन करते के साथ ही आप पहले टेस्ट देने लगना या पहले ही ढूंढने लगना मेरे को एमसीक्यू दे दो सर जी, मेरे को इसी से प्रिपरेशन होती है। सबसे बेवकूफी है, पहले पढ़ो फिर टेस्ट या एमसीक्यू ढूंढो। तो आप पहले टेस्ट दे दोगे तो आपका टेस्ट भी बर्बाद हो जाएगा, फिर ओपन भी नहीं होगा। पहले एटलीस्ट अगर 60 से 70 परसेंट अस्सी परसेंट कंटेंट पढ़ लिए तब टेस्ट को आप देना स्टार्ट करो। टेस्ट जो भी होते हैं उनके एमसीक्यू पीडीएफ भी वहीं अवेलेबल है, आप उनको डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा करके भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। जब आप 70 से 80 परसेंट कंटेंट पढ़ लोगे तो एमसीक्यूज क्लासेस भी वहां पे अवेलेबल हैं, आप उन एमसीक्यूज क्लासेस को भी रिवाइज करना स्टार्ट करो। क्या करो? पढ़ना स्टार्ट करो। पढ़ने से क्या होता है, एमसीक्यूज क्लासेस को रिवाइज करने से क्या होगा कि एमसीक्यूज क्लासेस में जो मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पढ़ाया हूं उसमें भी बहुत सारा रिवीजन के पार्ट में बताता हूं, तो वहां से आप उसको रिवाइज करना स्टार्ट करो। जब 70 से 80 परसेंट आपका कंटेंट कंप्लीट हो जाएगा पढ़ा हुआ, देन आप जो है टेस्ट देना स्टार्ट करो कि फिर आप मार्क्स कितना ला पा रहे हो टेस्ट में। शुरू में टेस्ट देके अपना टेस्ट मत खराब कर लेना, वरना फिर दोबारा वो टेस्ट ओपन नहीं होता है। हाँ, फिर उसको प्रिंट निकलवा के पीडीएफ में आप ऑफलाइन टेस्ट दे पाओगे, ऑनलाइन फिर नहीं दे पाओगे, क्योंकि एक टेस्ट ऑनलाइन टेस्ट एक ही बार हम लोग दे पाते हैं।
ये तो रही बात जो अभी तक पढ़ लिए हैं, आप ज्वाइन करेंगे और सडनली ज्वाइन करके अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं 1.0 के साथ। 2.0 के साथ यदि आप जाएंगे तो 2.0 में भी मल्टीपल ऑफ क्लासेस हो चुके हैं और अभी रेगुलर क्लासेस वहां पर चल रहे हैं जो आपको पढ़ाया जा रहा है पर डे। इन सबसे परे एक आज ही आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि वैकेंसी इतना इंपॉर्टेंट है और भी इंपॉर्टेंट वैकेंसी जो आए हुए हैं, बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं। जो हम लोग एमसीक्यूज की क्लासेस चलाते थे तो पहले जो था वो रेगुलर क्लासेस चला करता था, अभी जो है हम लोग केवल कंटेंट ज्यादा पढ़ाने पे ध्यान दे रहे हैं, एमसीक्यू जो है वो स्लोली चला रहे थे। तो एमसीक्यू जो मैराथन क्लास जिसको हम लोग बोलते हैं, मैराथन क्लास जिसको बोलते हैं, ये मैराथन क्लास जो है, जो एमसीक्यूज की क्लास होती है, ये जो है थोड़ा सा इसमें हम लोग स्पीड लाएंगे। लगभग मैं वीक में तीन क्लासेस, तीन से चार क्लासेस जो है मैराथन क्लास करने की अब स्ट्रेटेजी मैं अप, मैं अपना स्ट्रेटेजी बताता हूं, स्टार्ट कर रहा हूं। इससे क्या होगा आपको कि जो अच्छा इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, ऐसा नहीं कि आज जो क्लास ज्वाइन किए हैं या आज अभी तक आपने पढ़ा नहीं उसको बेनिफिट मिल जाने वाला है। जो भी मैं पढ़ाता हूं, जो भी मैं अभी ये मैराथन क्लास चल भी रहा है या जो पहले भी सवा सौ डेढ़ सौ क्लासेस हो चुके हैं, वो सारे क्लासेस के जो है बेनिफिट आपको तब मिलेगा जब आपने ये टेक्निकल पार्ट के सारे के सारे थ्योरेटिकल लेक्चर्स पढ़ चुके हैं, प्रैक्टिकल लेक्चर्स पढ़ चुके हैं। तो जो अभी मैराथन क्लास चलाऊंगा, शेड्यूल बनाने वाला हूं कि वीक में आपको ज्यादा से ज्यादा वो भी क्लास दो, उससे क्या होगा, जो आपने पढ़ा ना उसका रिवीजन होगा एक लाइव इंटरेक्शन में जुड़ के। तो रिवीजन होने से क्या होता है ना, फैक्ट्स याद होते चलते हैं, आप कम से कम उससे ट्रैक पर चलते रहते हो, आप जुड़े हुए रहते हो। एमसीक्यूज पढ़ने से वही एमसीक्यूज पूछ नहीं लिया जाता है क्वेश्चन एग्जाम में, बस उससे आपको रिवीजन टाइटली हो पाता है। तो इस प्रकार से हम लोग इस स्ट्रैटेजी को लेकर पढ़ेंगे और समझेंगे और अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखेंगे। जितने सारे पहले से भी स्टूडेंट ज्वाइन हो चुके थे, वो अपनी जो पहले से ज्वाइन होकर पढ़ रहे हैं, जो बुद्धिजीवी कहे जाएंगे क्योंकि उन्होंने पहले ही जान लिया था कि हमें कोई ना कोई वैकेंसी में अप्लाई करना है, तो उन स्टूडेंटों को मेरी यही शुभकामनाएं हैं कि आप अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी और स्ट्रॉन्ग कर दो और थोड़ा रिवीजन बढ़ा दो, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है। जो आज या आज के बाद ज्वाइन करने वाले हैं उनके लिए यही शुभकामनाएं कि यदि ज्वाइन करोगे क्लास, यदि पैसे परचेज करते हो, मेरे यहाँ ही नहीं कहीं भी ज्वाइन करो, ऐसा मैं कभी नहीं कहता मेरे प्यारे छात्रों, मैं कि आप मेरे पास यदि क्लास ज्वाइन करोगे तो ही सिलेक्शन मिलेगा। आपके पास कंटेंट है, आप उससे भी पढ़िए, एक स्ट्रेटेजी में पढ़िए, कंप्लीट कंटेंट पढ़िए, उससे भी सिलेक्शन मिलेगा। पढ़ना इसेंशियल है, क्लास ज्वाइन करना इसेंशियल नहीं है। तो मेरे पास इधर क्लास ज्वाइन करो या कहीं और क्लास ज्वाइन करो, कहीं भी आप क्लास ज्वाइन करो, परचेज कर रहे हो, पैसे पे कर रहे हो, तो उसको यूटिलाइज करने के लिए सोचना, उसको ज्यादा से ज्यादा पढ़ने के लिए सोचना, ताकि आपके एग्जाम में वो बेनिफिट मिल पाए। ठीक है, होप सो आपको आज की ये सारी इंफॉर्मेशन समझ में आई होगी, और यदि दो परसेंट भी मेरी बातें आपको इफेक्टिव लगती है तो आप इसको फॉलो कीजिए और यकीन मानिए कि आपका लाइफ बेटर होगा। It's my promise to you. Thank you, thank you so much.